अगर आपको अक्सर लगता है कि सफलता आपके हाथ नहीं आ रही है तो शायद अब आपको अपनी कोशिशों में बदलाव लाने की ज़रूरत है। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है सुदर्शन क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर, और मैं आपके बीच आज का जो सेशन लेके आया हूं कि जैसा कि थंबनेल में दे रखा है कि RPMC पैरामेडिकल डिप्लोमा करने वाले, जैसे कि बात करें चाहे DRT हो, DMLT हो, या फिर अपन DOTT की बात करें यानी ओटी वाले बच्चों की बात करें, या फिर यहाँ से RPMC से जो अदर डिप्लोमा कोर्सेज कर रहे हैं उनकी बात करें कि आखिर आखिर बार बार मैंने रिजल्ट आने पर नोटिस किया है कि Anatomy सब्जेक्ट के अंदर क्यों बार बार बैक आ जाती है, आखिर क्यों उसमें बैक आ जाती है और क्यों, उसका कारण क्या रहने वाला है कि क्या Anatomy Anatomy को बच्चे ढंग से नहीं पढ़ रहे हैं या फिर RPMC में RPMC में क्या पास करना ही बंद कर दिया। बिल्कुल, तो ऐसे खूब सारे नेगेटिव थिंकिंग भी बच्चों के माइंड में आ जाते हैं कि, कि RPMC हमें क्यों पास नहीं कर रही है या RPMC कह रही है कि बच्चे पढ़ नहीं रहे हैं। तो ऐसे खूब सारे कारण अपन इस वीडियो में बताएंगे। बात करते हैं अगर अपन की कि ऐसा भी कोई कारण है क्या कि बच्चों के अंदर भी कोई कमी हो, तो हाँ बिल्कुल मैं बात करूं कि स्टूडेंट के अंदर ही कहीं ना कहीं कमी है, जिसका कारण है कि भाई Anatomy के अंदर बार बार बैक आती है। बिल्कुल अगर मैं बात करूं अभी रिजल्ट जो आया था फ्रेशर उनकी बात करें तो हम बात करें कि बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं भाई बिल्कुल बारह नंबर आ रहे हैं तो किसी के आठ नंबर आ रहे हैं Anatomy में, तो ऐसा क्या कारण है? बिल्कुल वीडियो के अंत तक बने रहेंगे और मैं वो सारी चीज़ें भी सिखाऊंगा आपको कि कैसे हमें मार्क्स लेके आने होते हैं और किस तरीके से इस Anatomy के सब्जेक्ट को तैयार करना है। तो जो भी जो भी मेरे प्यारे साथी Anatomy के सब्जेक्ट से डर रहे हैं, बिल्कुल आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। Anatomy को पढ़ने का तरीका मैं आपको सिखाऊंगा, किस प्रकार से Anatomy को पढ़ना है, कैसे बेसिक परफॉर्मा को Anatomy के अंदर अप्लाई करना है, किस टॉपिक के अंदर करना है, सारी सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं साझा करूंगा। टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन करें सुदर्शन क्लासेज के नाम से जो दे रखा है, जिसका लिंक है भाई डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बिल्कुल, तो अपन बात करने वाले हैं कि Anatomy के अंदर बिल्कुल बैक आने के क्या क्या कारण है, Anatomy के अंदर बैक आने के क्या क्या कारण है भाई, Anatomy सब्जेक्ट किस किस को हार्ड लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा, और कौन कौन सी गलतियां जो है भाई Anatomy के अंदर आपको नहीं करनी है। बिल्कुल देखिएगा, मैं वन बाई वन सारी चीजें बताता हूँ। देखो सबसे पहले मैं अगर बात करूं कि कमी कमी है, कमी क्या क्या है, अगर कमी की बात करूं तो कमी है भाई अपन के अंदर, यानी कि हम जो एग्जाम दे रहे हैं, हम जो पढ़ रहे हैं, हमारे अंदर ही कमी कमी क्या रह रही है कि एक कमी रह रही है आपको कि ये जो सब्जेक्ट है भाई, ये जो सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट को अभी तक कोई पहचान नहीं पाया, ढंग से पहचान नहीं पाया कि Anatomy के अंदर क्या क्या पढ़ना है। यानी कि मैं बात करूं कि अभी आप लोगों को ये नहीं पता है कि Anatomy में, यानी Anatomy को Anatomy को कैसे पढ़ना है।
बिल्कुल। इसके बाद बात करें कि RPMC के अंदर क्या हो रहा है कि RPMC के अंदर अगर पेपर आता है तो आपको वहां पे आंसर जो है भाई वो सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक लिखना होता है। आंसर जो है भाई सिस्टमेटिक आंसर लिखना होता है। कैसे लिखना होता है? सिस्टमेटिक आंसर, यानी इसके लिए आप लोगों को जरूरत है भाई रिटर्न प्रैक्टिस की जरूरत है। क्या जरूरत है? रिटर्न प्रैक्टिस की। तो रिटर्न प्रैक्टिस भी कैसे करनी है बिल्कुल मैं बताऊंगा। फिर अगर बात करें अपन की आप Anatomy के अंदर डायग्राम भी नहीं देते हो, डायग्राम भी नहीं देते हो और थ्योरी की बात करूँ तो थ्योरी भी सिस्टमेटिक वे में लिख के नहीं आते हो, यानी कि थ्योरी को भी पढ़ने का तरीका होता है। आप एग्जाम आता है और डायरेक्ट से एग्जाम देने चले जाते हो और Anatomy के अंदर शानदार बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, 20 नंबर के क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन भी आते हैं और शॉर्ट नोट्स की बात करें तो छोटे 5 नंबर के क्वेश्चन भी आते हैं। तो दोनों को, दोनों टाइप के क्वेश्चन को अटेंड करने का तरीका बिल्कुल अलग अलग होता है। अपन बात करेंगे सबसे पहले, सबसे पहले अगर बात करें कि Anatomy को पढ़ने का तरीका, अगर मैं बात करूं Anatomy को, Anatomy को पढ़ने का तरीका, Anatomy को पढ़ने का तरीका अगर मैं बात करूं <clears throat> तो देखो Anatomy को पढ़ने का तरीका क्या होता है भाई, Anatomy को कैसे आपको पढ़ना है, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें ध्यान रखना भाई, जो चीज़ें मैं बता रहा हूं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हम बात कर रहे हैं भाई बेसिक परफॉर्मा की, किसकी बात कर रहे हैं? Basic performa. Basic performa होता है भाई एक टॉपिक पढ़ने का बेसिक परफॉर्मा। आपको पता होगा छोटी क्लासों के अंदर अगर अपन कोई भी निबंध भी लिखते थे तो उससे पहले अपन एक रूपरेखा बनाते थे। क्या बनाते थे? एक रूपरेखा बनाते थे और उस रूपरेखा के आधार पर अपन क्या करते थे, अपन वो ऐसे या निबंध अपन क्या करते थे, लिखते थे। यानी कि रूपरेखा हमें बताती थी कि आपको इस प्रकार से ये लिखना होता है। तो मैं वैसे ही आपको एक बेसिक परफॉर्मा बता रहा हूँ कि अगर आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो Anatomy के अंदर कोई भी टॉपिक आप पढ़ रहे हो तो उसके अंदर आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन पढ़ना है। क्या पढ़ना है भाई? इंट्रोडक्शन पढ़ना है। और इस बेसिक परफॉर्मा को मैं एक एग्जाम, एक क्वेश्चन के ऊपर भी अप्लाई करके बताऊंगा आपको कि किस प्रकार से Anatomy के अंदर ऐसे आपको पेपर अटेंड करना है, लॉन्ग क्वेश्चन को कैसे करना है, शॉर्ट क्वेश्चन को कैसे करना है, बिल्कुल अपन दोनों की बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करें इंट्रोडक्शन पढ़ना होता है आपको। इंट्रोडक्शन का मतलब क्या होता है? तो इंट्रोडक्शन का मतलब होता है सामान्य जानकारी। क्या होता है? सामान्य जानकारी। इसके बाद अगर कोई टॉपिक पढ़ रहे हो आप, Anatomy की बात कर रहा हूं, तो उसके अंदर आपको फंक्शन पढ़ना होता है। क्या पढ़ने होते हैं? उसके कार्य पढ़ने होते हैं। और 3 नंबर पे अगर मैं बात करूं तो उसके कंपोजिशन के बारे में, यानी कार्य होने के बाद हम बात करेंगे कि आखिर उसका कंपोजिशन क्या है, यानी कि उसकी बनावट की बात करें अपन, उसकी बनावट क्या होती है, यानी किस किस से मिलकर बनी होती है। अगर इसको अपन अप्लाई करें, यानी कि अगर बोन के ऊपर अप्लाई करें तो बोन, बोन की सामान्य जानकारी आ जाएगी, बोन का, बोन के फंक्शंस आ जाएंगे, बोन की बनावट आ जाएगी। ठीक है भाई, बिल्कुल बात करें। इसके अलावा अगर अपन देखें, इसके अलावा हम पढ़ेंगे क्या, कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हैं तो 4 नंबर पॉइंट में हम पढ़ेंगे उसके क्लासिफिकेशन के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे?
क्लासिफिकेशन में। तो देखो कहीं जगह पर तो कहीं जगह पर तो आपको क्लासिफिकेशन के बारे में मिलेगा, कई जगह पर आपको टाइप मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? टाइप्स मिल जाएगा। कहीं पर आपको किसी किसी टॉपिक के सब टाइप्स भी मिलेंगे, तो कहीं पर आपको डिवीजन भी मिल जाएंगे। क्या मिल जाएंगे? डिवीजन भी मिल जाएंगे। कहीं पर आपको पार्ट्स भी मिलेंगे, तो कहीं पे आपको सब पार्ट्स भी मिल जाएंगे। क्या मिल जाएंगे? सब पार्ट्स भी मिलेंगे। कहीं पर आपको लोब भी मिल जाएंगे, जैसे कि लंग्स की बात करें तो राइट और लेफ्ट लोब भी मिल गया, लीवर की बात करें तो वो लोब्स में मिलेगा। बिल्कुल। इसके बाद बात करें अपन की क्लासिफिकेशन के अंदर कहीं कहीं जगह पर कहीं कहीं जगह पर हमें चार्ट भी पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा? चार्ट भी पढ़ना पड़ेगा। और चार्ट के साथ साथ हमें एग्जाम्पल भी देखने को मिलते हैं। क्या मिलते हैं भाई? एग्जाम्पल भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि पाँच नंबर वाले पॉइंट की बात करूं तो पाँच नंबर वाले पॉइंट में फिर हम चलेंगे किसकी तरफ? थ्योरी की तरफ चलते हैं। किधर चलते हैं? थ्योरी की तरफ। और फिर हम बनाते हैं इंपॉर्टेंट चीज लगा लेना, हम बनाते हैं डायग्राम। और डायग्राम नहीं बनाते हो एग्जाम में हर क्वेश्चन में, और डायग्राम के भी आपको मार्क्स मिलते हैं। तो नंबर आपको किस तरीके से लेके आना है उसके लिए आपको वो तरीका आना चाहिए कि कैसे आपको लिखना है। मैं फिर से कह रहा हूं कि गलती मत करना। आगामी जो आपके रिमांडेड बैच के एग्जाम भी आ रहे हैं, अगर जो सेकंड ईयर में आ रहा है उसके भी एग्जाम आ रहे हैं, तो बिल्कुल आप ये अप्लाई करके देख लेना, और मार्क्स नहीं आए तो मुझे बता देना। बिल्कुल अगर आपको ये मेरी सारी चीज़ें अच्छी लगी है तो आप अपने टॉपिक के ऊपर इसको अप्लाई करके देखना और फिर कमेंट करके बताना कि कैसे आपको चीज़ें आसान लग रही है। बिल्कुल। फिर अगर अपन डायग्राम की बात करें तो डायग्राम जो है भाई, अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, पाँच नंबर का क्वेश्चन आ रहा है तो बिल्कुल मैं हाफ पार्ट थ्योरी का हो जाता है उसमें, और हाफ पार्ट क्या हो जाता है भाई, डायग्राम का हो जाता है। यानी अगर मैं ढाई ढाई नंबर की बात करूँ तो ढाई नंबर की उसमें थ्योरी ऐड हो जाती है और ढाई नंबर का आपके डायग्राम। इसलिए मैं कहता हूँ कि डायग्राम आपको ऐड करना है। बिल्कुल। तो किस प्रकार से आपको लिखना होता है, अगर मैं आपको एक बेसिक एग्जाम्पल दूं कि किस प्रकार से सर हमें कोई टॉपिक के ऊपर इसको अप्लाई करना, तो देखो देखो बताता हूं मैं आपको <clears throat> कि जैसे जैसे अगर मैं बात करूं, हमने एक सिस्टम लिया भाई, ठीक है, हमने एक सिस्टम ले लिया, जैसे स्केलेटन सिस्टम ही क्यों ना स्टार्ट किया अपन ने, अपन ने स्टार्ट किया हो स्केलेटन सिस्टम। तो सबसे पहले भी आप इस सिस्टम के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ो। अगर आप स्केलेटन सिस्टम पढ़ रहे हो तो उसका भी इंट्रोडक्शन पढ़ो। इंट्रोडक्शन के अंदर भी आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए तो चीज़ें नोट कर लेना भाई। इंट्रोडक्शन यानी सामान्य जानकारी में क्या क्या पढ़ोगे कि वह क्या होता है, वह काम क्या करता है, वह किससे मिलकर बना होता है, और अगर वो मिला होता है या हमारे शरीर में स्थित है यानी कि इसकी लोकेशन आपको पता चल गई तो वो क्यों जरूरी है वो भी पढ़ेंगे, और कहीं कहीं पे आपको उसकी खोज के बारे में मिल जाएगा। ठीक है भाई। तो बात करें, देखो इंट्रोडक्शन पढ़ने के बाद मैंने कहा कि आपको फंक्शन को ऐड करना है। क्या ऐड करना? फंक्शन, और उसके बाद इसका कंपोजिशन। तो स्केलेटन सिस्टम के जैसे कंपोजिशन की बात करें तो इसमें बोन और कार्टिलेज आ जाता है। फिर अगर अपन बोन के बारे में भी पढ़े तो बोन के बारे में भी पढ़े तो अपन परफॉर्मा तैयार करके पढ़ना चाहिए। मैं कह रहा हूँ कि इस परफॉर्मा में जैसे कि बोन की बात करें, उसका इंट्रोडक्शन आ गया, फंक्शन आ गया, कंपोजिशन, क्लासिफिकेशन, फिर इसकी थ्योरी, फिर इसके डायग्राम, फिर हम ओसिफिकेशन जो बोन के बनने की प्रक्रिया को कहा जाता है, फिर बोन यंग होती है तो यंग बोन के बारे में पढ़ते हैं, और फिर लास्ट वाला पार्ट आ जाता है ब्लड सप्लाई का। इस वे के अंदर आप पढ़ते हो, यानी इस वे से कड़ी से कड़ी मिलाते हुए अगर आप पढ़ते हो तो सारी चीज़ें आपको इजी लगेगी। ये Anatomy आपको अंगुलियों के ऊपर याद हो जाएगी और वन बाई वन करके आप सारे टॉपिक भी याद हो जाएंगे। और सिलेबस में क्या दे रखा है, सिलेबस में ये सारी चीज़ें आपको दे रखी है, लेकिन उटपटांग तरीके से दे रखी है। तो सिलेबस भी आपको इन तरीके से पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। फिर आप ये टॉपिक पढ़ने के बाद सिलेबस में टिक लगाना कि ये टॉपिक हो गया, ये टॉपिक हो गया, बिल्कुल इसी वे में। फिर मैं बात करूं कि ये थ्योरी का पार्ट आ जाता है तो हमें डायग्राम की तरफ, तो देख लो ये इंट्रोडक्शन में भी सबसे पहले ऑस्टियोलॉजी के बारे में पढ़ा, फिर बोन एक प्रकार की कनेक्टिव टिश्यू होती है, दिखने में डंडेनुमा संरचना की तरह होती है, हमारे शरीर में 206 होती है। वन बाय वन एक एक लाइन कैसे अटैच हो रही है, एक एक लाइन आपको रटने की आवश्यकता नहीं है, एक एक लाइन आपको नोट्स में किस प्रकार से अटैच हो रही है, हमारे शरीर को साइज और शेप देती है, वेट बनाती है, सारी चीज़ें मैंने दे रखी है सिस्टमेटिक वे से। तो आपको ऐसे ही क्वेश्चन को अटेंड करना होता है भाई, क्योंकि अगर आपके पास पेपर आ गया है, पेपर आया तो पेपर को आपको देखते ही पता लगाना है कि इस एक नंबर वाले क्वेश्चन, अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन है तो मुझे इतनी सारी चीज़ें इसमें ऐड करनी है। तो उस हिसाब से वहीं पे आपके एग्जाम हॉल में वो प्लानिंग हो गई कि मुझे ये ये सारी इसके अंदर ऐड करनी है। अगर ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा, आप बड़े क्वेश्चन को अटेंड कर रहे हो तो अगर जो चीज़ आपको पहले लिखनी होती कि जैसे बोन क्या होता है, कनेक्टिव टिश्यू होती है, तो वो आप बीच में कहीं लास्ट के टाइम में याद आ गई चीज़ तो लास्ट में ऐड करोगे तो वो आंसर आपका सिस्टमेटिक वे में नहीं होगा। यानी कि इंट्रोडक्शन वाली चीज़ इंट्रोडक्शन में देनी है, फंक्शन वाली चीज़ फंक्शन वाले पॉइंट में देनी है, कंपोजिशन वाली चीज़ कंपोजिशन में देनी है, और चार्ट जो बनाना है वो क्लासिफिकेशन के अंदर बनाना है, उसके अंदर हमें एग्जाम्पल देना है, बिल्कुल थ्योरी के साथ डायग्राम भी बनाना है। अब बात करें कि सर डायग्राम को कैसे याद करना होता है, क्या डायग्राम को याद करना होता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं बात कर रहा हूं अगर आपकी थ्योरी क्लियर है तो आप डायग्राम को भी कंसेप्ट के बेसिस पे याद कर सकते हो, समझ कर याद कर सकते हो। तो देखो बात करें अगर अपन डायग्राम की, डायग्राम की बात करें, <clears throat> ये कंपोजिशन आ गया, ये क्लासिफिकेशन का चार्ट इस प्रकार से शानदार बनाना होता है भाई, देख लो बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में। थोड़ी नहीं आ रही है तो चार्ट के बेसिस पर भी आप मार्क्स ला सकते हो, लेकिन बनाओ तो सही, सिस्टमेटिक वे से एक बार बनाओ तो सही। चलो इसके बाद बात करें अपन की डायग्राम के अंदर सर डायग्राम कैसे इजी लगेगा, तो देखो भाई अगर मैं डायग्राम की बात करूं, डायग्राम की बात करूं तो डायग्राम में देखो सबसे पहले ही समझना होता है डायग्राम को। डायग्राम के अंदर क्या समझना होता है कि ये अगर मुझे बोन दिखाई दे रही है तो बोन में मुझे क्या क्या, मुझे प्यारी प्यारी आंखों से देखकर बताओ कि इसमें क्या क्या दिखाई दे रहा है। तो सर हमें ये ऊपर वाला पार्ट दिखाई दे रहा तो ये नीचे वाला पार्ट दिखाई दे रहा है, तो ऊपर वाले पार्ट को हम अपर पार्ट कहते हैं, नीचे वाले पार्ट को लोअर पार्ट। इतना सा तो याद रख ही सकते हो, बिल्कुल रख सकते हैं सर, तो सारी चीजें आपको आसान लगेगी।
इसके बाद बात करें कि ये ऊपर और नीचे वाला हो गया तो ये बीच वाला पार्ट भी तो हो गया ना सर, और बीच वाले पार्ट को ही हमने पढ़ा कि इसमें डायाफाइसिस कहते हैं। डायाफाइसिस को ही शाफ्ट कहा जाता है। शाफ्ट के तीन पार्ट होते हैं, पेरियोस्टियम, मेडुलरी कैविटी और कॉर्टेक्स। बिल्कुल इस प्रकार से कड़ी से कड़ी आपकी मिलती जाएगी। तो इस प्रकार से आपको डायग्राम भी लेबल करना होता है, रटना कुछ भी नहीं है। इस ऐसे अगर आप काम करते हो तो मैं अभी बता देता हूँ, अभी बता देता हूँ कि ये सारी की सारी Anatomy है भाई, ये सारी की सारी Anatomy आसान लगेगी आपको, बिल्कुल आसान लगेगी। और, और अगर आपको Anatomy के अंदर सब सिस्टम्स यानी जितने भी सिस्टम्स है, जितने भी सिस्टम आपके सिलेबस में है, वो अगर आपको आसान नहीं लगे तो बता देना। और इनको भी पढ़ने का तरीका है कि सबसे पहले अगर आप Anatomy पढ़ना स्टार्ट करो तो आप सेल से मत करो, ठीक है ना, आप सेल भी किससे मिलकर बनी है उसके बारे में पढ़ो, फिर यहाँ से कड़ी मिलाओगे, यहाँ पे सेल पे पहुंचोगे। यानी मैं बात करूँ कि सर एटम से कहानी हम स्टार्ट करें तो मॉलिक्यूल बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? मॉलिक्यूल बन जाते हैं। मॉलिक्यूल से मिलकर अगर सेल बन रही है तो सेल से फिर टिश्यू आ जाता है। क्या आ जाता है? ग्रुप ऑफ सेल्स को टिश्यू कहा जाता है। इन टिश्यू से क्या बनते हैं सर? इन टिश्यू से ऑर्गन बन जाते हैं। तो आप ऑर्गन की तरफ जाओ, फिर ऑर्गन से सिस्टम बनता है, तो सिस्टम के बाद हम कह सकते हैं कि हमारा शरीर बन जाता है। क्या बन जाता है? हमारा शरीर। तो ये सिस्टम जो हमारे सिलेबस में है, इस सिस्टम के पहले की राजनीति देखो, पहले की राजनीति कह रही है कौन कौन से ऑर्गन आते हैं। तो जैसे ही अगर आप डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ रहे हो तो उसमें पहले बैक जाओ कि बैक जाके क्या पढ़ना है कि ये कौन कौन से ऑर्गन ने मिलकर के सिस्टम को बनाया, तो उन ऑर्गन के बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे अगर क्वेश्चन आ गया जीआईटी का, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट के बारे में, तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन से ऑर्गन मिलकर के ये ट्रैक्ट बनाते हैं। फिर आप ऑर्गन की पूरी क्रियाविधि लिख दो, अपने आप आंसर आ जाएगा। बिल्कुल। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है भाई, Anatomy को पढ़ना है, मैं अभी बता रहा हूं। और इसके अंदर एक पार्ट चलता है भाई, एक पार्ट चलता है आपके स्केलेटन वाला। स्केलेटन वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, स्केलेटन सिस्टम वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है मैं बता देता हूं, क्योंकि स्केलेटन वाले पार्ट से, स्केलेटन वाले पार्ट से आपके खूब सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। क्या क्लियर हो जाएगी? क्योंकि इसके अंदर, स्केलेटन सिस्टम के अंदर जो बोन आती है वो बोन केविटी बनाती है। क्या बनाती है? केविटीज बनाती है। इस केविटी के अंदर क्या होते हैं? इन केविटी के अंदर ही इंटरनल ऑर्गन होते हैं और ये ऑर्गन मिलकर के क्या बनाते हैं सर? सिस्टम बनाते हैं। तो हम बार बार अगर कोई भी सिस्टम लेंगे, चाहे नर्वस सिस्टम लिया तो उसमें ब्रेन आ गया, तो ब्रेन भी तो खोपड़ी के अंदर है, तो खोपड़ी आठ हड्डियों से मिलकर बनी होती है, तो हड्डियां हमें याद करनी पड़ेगी। कौन सी कैविटी बनाती है? क्रेनियम बनाती है, याद करना पड़ेगा। थोरेक्स के अंदर बात करें तो रिब्स मिलकर के क्या बनाती है? थोरेसिक कैविटी बनाती है। थोरेसिक वर्टिब्रा आ जाती है उसमें, तो अंदर भी तो अंग है, ऑर्गन है। ऑर्गन की बात करें, लंग्स आ गया, हार्ट आ गया, तो सब अंगों को पढ़ने के लिए भी ये जरूरी है। सिस्टम पढ़ने के लिए भी ये वाला स्केलेटन सिस्टम आपको याद होना चाहिए। और फिर मैं बात करूं कि बोन से मिलकर के ही तो बोन से मिलकर के ही तो जॉइंट बन जाते हैं, तो जॉइंट से भी आपके क्वेश्चन आता है। तो इस प्रकार ये very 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 important chapter बन जाता है आपका, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको सारी चीज़ें क्लियर करनी है। अब बताना अगर आपको इस प्रकार से आपने तैयारी की और अगर आपके मार्क्स नहीं आए तो बता देना मुझे कमेंट करके। यूं ही फालतू में ही आप कह रहे हो कि बेकारी है बेकारी है, मैं कह रहा हूँ, मैं चैलेंज करता हूँ आपको कि इस वे से आप पढ़ के देखना Anatomy को और फिर मार्क्स नहीं आए तो बता देना बिल्कुल। चलो इसके बाद अगर अपन बात करें कि अगर आप इस प्रकार के व्यवस्थित नोट्स वगैरह आपको चाहिए भाई तो टेलीग्राम चैनल को आप अवश्य ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल जो है सुदर्शन क्लासेज के नाम से, इसको आप ज्वाइन करें। यहाँ पे आपको मेरी क्लासों के वीडियो भी मिल जाएंगे यूट्यूब वाले, और इनके नोट्स भी आपको सिस्टमेटिक वे में अवेलेबल हो जाएंगे। जहाँ पे आपको Anatomy की, Anatomy के अंदर कुल कितने डायग्राम है, टोटल डायग्राम की पीडीएफ भी मिल जाएगी। कि सर इतने सारे डायग्राम पढ़ने से, इतने सारे डायग्राम पढ़ने से क्या हमारा ये क्लियर हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, आसान तरीके से हो जाएगा, ठीक है भाई। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया और ये बेसिक परफॉर्मा भी आपको अच्छा लगा तो बिल्कुल कमेंट करके बताइए। और भी कोई दिक्कत आ रही है आपको Anatomy पढ़ने में या अदर सब्जेक्ट भी आपको पढ़ने में, चाहे DRT के ले लो यानी रेडिएशन फिजिक्स ले लो, चाहे आप डार्क रूम का ले लो, चाहे आप पोजिशनिंग ले लो, या मैं बात करूँ DOT की, ऑप्स गाइनिंग ले लो, बायोकेमिस्ट्री ले लो, माइक्रोबायोलॉजी ले लो, पेशेंट केयर ले लो या हॉस्पिटल मैनेजमेंट को ले लो। इसके बाद बात करें कि अपन DMLT के अंदर की बात करें तो क्लिनिकल पैथोलॉजी में भी दिक्कत आ रही है तो बिल्कुल आप बताएं, और बायोकेमिस्ट्री माइक्रोबायोलॉजी में भी दिक्कत आ रही है तो सारे कमेंट करके बताएं कि ये टॉपिक आपको पढ़ने में नहीं आ रहा, मैं वीडियो लेके अवश्य आपके बीच हाजिर होऊंगा। धन्यवाद साथी।